हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स को नए साल से पहले यानी साल 2021 पर जो है सरकार एक बहुत बड़ा तोहफा देने जा रही है, जिससे सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा उम्मीदें भी हैं और आपको मिलने भी वाला है। तो पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पहली बार आए यानी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioner, defence, postal, railway, डाक सभी टाइप के कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। चलिए आपको लेके चलते हैं उस न्यूज़ पर। आप देख सकते हैं केंद्रीय कर्मचारियों के लिए यानी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के लिए नया साल ढेर सारी खुशियां लेकर आने वाला है। साल 2021 में केंद्रीय कर्मचारियों को ज़्यादा सैलरी मिलने वाली है। कोविड नाइन्टीन के चलते इस साल केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले महंगाई भत्ते यानी dearness अलाउंस पर सरकार ने रोक लगा दी थी। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को महंगाई भत्ता इक्कीस फीसदी के हिसाब से मिलता है, लेकिन अभी ये सत्रह हिसाब मिलना चाहिए था, लेकिन अभी ये सत्रह फीसदी के हिसाब से मिल रहा है। जून 2021 तक यह रहेगी व्यवस्था। केंद्र सरकार ने जून 2021 तक यह व्यवस्था की है कि उल्लेखनीय है कि कोरोना संकट में आर्थिक गतिविधियों के सुचारू रूप से न चल पाने की वजह से केंद्र सरकार ने महंगाई भत्ते पर रोक लगा दी थी। वर्तमान में ये भत्ता सत्रह फीसदी की दर से दिया जा रहा है, लेकिन बढ़ोतरी होने के बाद ये इक्कीस फीसदी की दर से दिया जाता है, लेकिन सरकार ने फिलहाल इस पर रोक लगा रखी है। उल्लेखनीय है कि सरकार और पेंशनर्स को उम्मीद है कि जून 2021 के बाद डीए पर सरकार राहत दे सकती है और ऐसा होता है तो सैलरी और पेंशन काफ़ी बढ़कर मिलेगी। केंद्र सरकार एक जनवरी और एक जुलाई को डीए में बढ़ोतरी करती है। इस साल जनवरी में ही चार फीसदी की बढ़ोतरी की गई थी। फिलहाल पचास लाख से ज़्यादा कर्मचारियों और पचपन लाख से ज़्यादा पेंशनर्स पर इसका सीधा असर पड़ रहा है। मार्च में डीए में चार परसेंट की बढ़ोतरी। इससे पहले कैबिनेट ने मार्च में महंगाई भत्ते में चार परसेंट की बढ़ोतरी की थी। आमतौर पर सरकार कीमतों में बढ़ोतरी के लिए भरपाई के लिए साल में दो बार डीए में बदलाव करती है। यह सरकार के खर्च में कटौती करने की एक और कोशिश है। इससे पहले मंत्रियों, पीएम, राष्ट्रपति और संसद सदस्यों के वेतन में भी तीस परसेंट की कटौती का ऐलान किया गया था। कोविड नाइन्टीन से चलते से लड़ने के लिए ज़्यादा धन आवंटित करने के लिए उनकी M P L A D S योजना को भी दो साल के लिए निलंबित कर दिया गया है। आगे आप देख सकते हैं दिल्ली सरकार ने दिया नए साल का तोहफा। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की सरकार ने साल के अंत में श्रमिकों को एक तोहफा दिया है। सरकार ने अपने अकुशल, अर्धकुशल और कुशल अन्य सभी श्रेणी के कामगारों के लिए मासिक भत्ते यानी कि dearness अलाउंसेस में बढ़ोतरी करने का फैसला लिया है। तो आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे जो है महंगाई भत्ता चाहे वो स्टेट लेवल पर हो, अब जो है अनफ्रीज होना स्टार्ट हो चुका है। तो अब जो भी केंद्र सरकार के और के कर्मचारियों और पेंशनर्स है, जून दो हज़ार इक्कीस।
में उनका भी जो है सैलरी बढ़कर मिलने लगेगी। एक्सपेक्टेड ये है कि चौंतीस पैंतीस परसेंट आपको डीए प्रोवाइड किया जाएगा। अभी आपको सत्रह परसेंट डीए मिलता है तो सत्रह से अठारह परसेंट अगर आपको do DA में जो बढ़ोतरी होगी तो काफ़ी हद तक आपको ये देखने को मिलेगा कि उसमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी आपकी सैलरी में होने वाली है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सभी दोस्तों के साथ में। ऐसी न्यूज़ अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.